गाइस जैसा कि आप लोग को पताईए कि अभी काफी सारे एब्स हैं डार्क मोड का फीचर लेकर आ रहें जो की काफी बढ़िया बात है क्योंकि यहां पर हम लोग जब फोन से अगर रात में अंदेरे में यूज करते है तो उसके जो फोन की रॉसनी यह लाइट है वो आप ज़्यादा इफेक्ट करती है तो इसके करण डार्क मोड में अगर हम लोग उसको यूज करते तो आंक को थोड़ा सा बचता है आंक हम लोग का थोड़ा खराब होने से यहां पर कुछ दिन पहले मेसेंजर ने भी लाया भी डार्क मोड का फीचर जो की काफी बढ़िया आज की इस वीडियो में यही आपको बताने वालो कि आप क्रोम ब्रॉजर में डार्क मोड को कैसे इनेबल कर सकते हो इस वीडियो बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाली है तो वीडियो को अन तक जरूर से दिखिका एंड अगर चैनल पर नहीं आए तो सब्सक्राइब कर द अगर आपने अपि तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन पर इस ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको time to time मिलती रहे तो guys यहाँ पर आप मेरे स्क्रीन पर देख पा रहे होगी कि एक application है येलो कलर का Chrome तो guys ये गूगल का ही official application है गूगल का ही Chrome browser है जो कि एक मतलब उसका डिट्टो कॉपी ही करके अपलोड कर दिया गया है प्लेश्टोड पर जो गूगल नहीं किया है ठीक है एंड ये इस application में आप डार्क मोट का यूज कर सकते हैं हर चीज Chrome browser के ज़सा मिलेगा ऐसा नहीं है कि आप Chrome browser के बदले इसको यूज करोगे तो हिचकी चाना है एसा कुछ नहीं है सारी चीज़े Chrome browser के रही है एकदब Chrome browser ही है तो इसको आपको डाउनलोड कर लेना है इसका लिंक आपको description में मिल जाएगा और वहां से इसको डाउनलोड कर लेजी अच्छे लिए ओपन करके इसको देख लेते हैं यह देख सकते हो गाईस कि यहाँ पर यह ब्लैक कलर में ओपन रिचुका है मतलब डार्क मोड में आपको अच्छा भी लग रहा है यह आप कैसे कर सकते हो यहाँ पर कुछ सेटिंग्स करनी पड़े कि तब ही आपके फोन में होगा डाइरेक्ट अगर आप इसको डाउनलोड कर कॉपिंग करते हो तो आपको ऐसा फीचर नहीं मिलने वाला गाईस तो चलिए देखते हैं कि वह आप कैसे कर सकते हो तो सबसे पहले आपको एक न्यू टैप उपिंग्न करने ना वहां पर आपको कुछ सप्पर बतातीता हूं ॉपपिंग पर बडोड़ मॐकाइब कुछ यहां पर आजाएग sociale नजैसे अप ऐस तरह ऐरा शोत्तौर सर्च कॉप्सम में ऐसरी ए स कुछ आब ऐसा वाल जाएगा क्योंकि मैंने इसे Enable किया था, इस पहले आपको बता दे रहा हूं पहले आपका ऐसा रहाएगा, ठीक है, आपका Default क्या हो रहाएगा तो आपको करना है कि Default पर क्लिक करके उसको Enable कर देना है, और Enable कर गाइस नीचे आपको एक option दिख रहा है रिलाउंच नाओ तो जैसे ही मैं इस फिक क्लिक करता हूं तो ये option जो application बंद हो जाती है फिर से open होती है अब मैं आपको दिखा दे रहा हूं कि ये कुछ ऐसा आ रहा है आप लोग एक बार इसको ट्राइ कीजिए ये जो मैंने आपको बताया लिंक जो है मतलब chrome.sasus screen पे भी आपको दीख रहा है लिंक आपको description में भी मिल जाएगा आपको आप लोगो को ये वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आगा इस तो वीडियो को लाइक जरूर से कर लिजिए अगर चैनल पर नहीं आए तो सब्सक्राइब भी कर लिजिए क्योंकि यहां पर मैं ऐसे ही tips and tricks related videos लाता रहता हूं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो माँ गाइस सब्सक्राइब टेक केर एंड बाइबाए